नमस्कार, टीवी नाइन डिजिटल में आपका स्वागत है और मैं हूं कार्तिकेय शर्मा। Siyasat Ki Baat में आज चर्चा करेंगे जो छब्बीस मई को भारत बंद का आयोजन किसान कर रहे हैं। जी हां, संयुक्त किसान मोर्चा एक बड़ा संगठन है और ये छब्बीस मई को एक भारत बंद आयोजन करने वाला है। आप ये मान सकते हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान के कई इलाकों में इसका कसकर असर पड़ेगा। लेकिन नतीजा ये भी होगा, ये सुपर स्प्रेडर इवेंट भी बन सकते हैं। नतीजा ये भी होगा कि हजारों किसान बाहर सड़क पे आ जाएंगे। नतीजा ये भी होगा कि जो दूसरी लहर है Corona की, जो कम हो रही है, एक बार उस पर बढ़ावा आ सकता है। और हमने देखा है कि जो उत्तर प्रदेश में, असम में, पश्चिम बंगाल में, पौंडीचेरी में, केरला और तमिलनाडु में हुआ, वो एक बार फिर दोबारा से बढ़ सकता है। तो आज मैं बात करूंगा kisan andolan की और ये पूछूंगा आपसे, और फिर मैं इस चीज़ को मैं दोबारा से एड्रेस भी करूंगा कि क्या kisan andolan के बीच में किसान का मुद्दा उतना ही महत्वपूर्ण है या वो किसान का मुद्दा खत्म हो गया है और कोई दूसरी चीज़ सामने आ गई है। लेकिन पहली महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि इसमें जो पंजाब Congress की दो फाड़ है वो सामने आई है। अमरिंदर सिंह पंजाब के मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि नहीं होना चाहिए, इस kisan andolan से नुकसान हो जाएगा। उनका कहना है आपकी कुछ बातें मान ली गई हैं, स्थगित हो गया है, निलंबित है, सस्पेंडेड है तीनों के तीनों लॉज, अब आप कुछ दिनों के लिए छोड़ दीजिए, नहीं तो Corona के सामने हम हार जाएंगे। लेकिन Navjot Singh Sidhu स्टार Congress पार्टी के, वो कह रहे हैं कि kisan andolan होना चाहिए। उन्होंने आज काले झंडे अपने घर में बाकायदा ऊपर चढ़ के लगाए और बोला मैं सपोर्ट करता हूं kisan andolan को। उनकी ट्विटर पे तस्वीरें हैं बिन मास्क के, यानी बिन मास्क पहने वो किसानों के साथ हैं और कह रहे हैं कि मैं इस आंदोलन में शामिल हूं। अब लोग सोच रहे हैं कि भाई ये क्या हो रहा है Congress पार्टी में। बात यह है कि Navjot Singh Sidhu की घर वापसी नहीं हो पा रही है। वो चाहते हैं कि या तो प्रदेश अध्यक्ष बने या उनको बड़ा पद मिले, चार पांच मंत्रालय मिले। लेकिन अमरिंदर सिंह कह रहे हैं कि भाई मैं तुमको कुछ नहीं दूंगा। अमरिंदर सिंह उनको पटियाला में एडजस्ट करने को तैयार नहीं है। और जो Navjot Singh Sidhu है वो चाहते हैं कि उनका व्यक्तित्व बड़ा हो जाए, पंजाब की राजनीति में चुनाव आने वाले हैं। Navjot Singh Sidhu को सपोर्ट मिलता है प्रियंका गांधी वाड्रा से, अमरिंदर सिंह दस जनपद की नहीं सुन रहे हैं। तो एक चीज तो ये, दूसरी चीज ये पता लगता है कि हमारे देश में राजनीतिक समन्वय की बेहद कमी है जहां तक पैंडेमिक की बात है। इस पूरे संयुक्त मोर्चे को सारे विपक्षी दलों ने सपोर्ट किया है, सारी की सारी पार्टियों ने सपोर्ट किया है, Congress पार्टी ने सपोर्ट किया है, नेशनलिस्ट Congress पार्टी ने सपोर्ट किया है। वो कह रहे हैं ये ठीक है। अगर ये ठीक है तो फिर चुनाव क्या गलत था, कुंभ क्या गलत था, रमजान की भीड़ क्या गलत थी, पंचायत चुनाव क्या गलत था? पंचायत के चुनावों में एक हजार से ज्यादा टीचर मर गए। क्यों? क्योंकि उनको डिप्लॉय किया गया था पंचायत के चुनावों में। सबके लिए मुआवजा मांग रही है वहां की टीचर्स यूनियन। यह है पंचायत चुनाव का असर उत्तर प्रदेश का। उत्तराखंड, हमने देखा कि कुंभ में क्या हुआ। केंद्र सरकार चुप थी, राज्य सरकार चुप थी, उनको लग रहा था कि जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स हैं वो खराब ना हो जाएं। पर हुआ क्या, आम आदमी मारा गया, जो पॉजिटिविटी रेट थी उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में खट से बढ़ गई, और यूपी में तो दो कारण से बढ़ी कि जो कुंभ के पार्टिसिपेंट्स थे वो लौट के अपने गांव आ गए और दूसरी ऊपर से पंचायत। असम की बात करते हैं। असम में हिमंत बिस्वा शर्मा ने मुख्यमंत्री बनने से पहले बोला, यहाँ कहाँ Corona है, आ, मैंने Corona को हरा दिया, आ, Corona वापस चला गया है। और मुख्यमंत्री बनने के बाद उन्होंने लॉकडाउन लगा दिया। पश्चिम बंगाल में बीजेपी की जमकर खिंचाई हो गई, प्रधानमंत्री को अपनी बड़ी रैलियां कैंसिल करनी पड़ी। ममता बनर्जी चुनाव प्रचार नहीं कर पाई, कलकत्ता में बोला कि मैं तो सिर्फ नॉमिनल प्रचार करूंगी, क्योंकि पब्लिक प्रेशर था, लोग नाराज हो गए थे। लोगों का मानना था कि चुनाव आयोग ने भी अपनी ठीक से भूमिका नहीं निभाई। यही चीज तमिलनाडु और केरल में हुई और बाद में पता लगा कि महाराष्ट्र, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश के साथ साथ केरल, तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल में भी केसेस ऊपर चले गए। ये क्यों केसेस ऊपर चले गए? क्योंकि पॉलिटिकल कंसेंसस नहीं था लड़ने के लिए। क्योंकि अगर पहले ये होता तो विपक्षी दल बोलते आप लोकतंत्र की हत्या कर रहे हैं। और उसके बाद जब बीजेपी को लगा कि भैया जब चुनाव जीत ही रहे हैं तो थोड़ा देख लिया जाए, तो उसमें और समस्या हो गई। लोगों ने मास्क नहीं पहने तो जनता ने मास्क नहीं पहने, और जब जनता ने मास्क नहीं पहने बात आगे बढ़ गई और आपने देखा कि खामियाजा पूरे देश ने भुगता। इसके बीच में एक तमिलनाडु मॉडल भी आता है। स्टालिन है मुख्यमंत्री वहां के। स्टालिन ने बत्तीस जिलों में सर्वदलीय समितियां बनाई हैं। ये समितियां डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम कर रही हैं। इस समिति में सारे पार्टी के लोग हैं और स्टालिन ने बोला है कि मेरे राज्य में आने वाले नब्बे दिन कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं होगी। अब आप देखिए, एक उदाहरण दक्षिण भारत का है, दूसरा उदाहरण उत्तर भारत का है जहां जमकर पॉलिटिक्स हो रही है, कोई पॉलिटिकल कंसेंसस नहीं है। और विपक्षी दल जिन्होंने चुनाव को लेके, पंचायत के चुनाव को लेके बाकी सारी बातें बोली थी, अब इसी मेमोरेंडम पे साइन कर लिया है। तो मोटी बात क्या है? मोटी बात यह है कि कहीं ना कहीं kisan andolan में किसान का मुद्दा अहम नहीं है। इसमें पॉलिटिक्स आगे आ गई है, इसमें दूसरी चीजें आगे आ गई हैं, इसमें किसानों का मुद्दा अहम नहीं है। और मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यह बात ईगो की हो गई है। ईगो की क्या बात है? किसानों को लगता है कि भाई इतना हम आगे आ गए हैं, अब तो केंद्र सरकार को निरस्त नहीं बल्कि वो पूरे के पूरे संसद से पारित प्रस्तावों को विड्रॉ कर लेना चाहिए। केंद्र सरकार को लगता है हम इतनी बेइज्जती नहीं कराएंगे, हमारे पास तो बहुमत है, संसद से हमने पास कराया था, और हमने अगर ऐसे बात मान ली तो बिल्कुल वही हो जाएगा जो राजीव गांधी के साथ नाइनटीन एटी सेवन में, मनमोहन सिंह के साथ दो हज़ार ग्यारह में और इंदिरा गांधी के साथ नाइनटीन सेवेंटी थ्री में हुआ था। यानी संसद में संसद में मेजॉरिटी तो थी, लेकिन सड़क में जो प्रोटेस्ट हुई उसके कारण वो मेजॉरिटी लेम डक हो गई। तो केंद्र सरकार भी कह रही है कि हम भी नाक नहीं रगड़ेंगे, खत्म बात, हम आपको अपोज नहीं करेंगे, लेकिन हम आपकी बात भी नहीं मानेंगे। तो ये जो आंदोलन है और जो छब्बीस मई को भारत बंद की घोषणा कर रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि कितनी ज्यादा समस्या हो सकती है राज्य सरकारों को। केवल ये समस्या दिल्ली, पंजाब, हरियाणा नहीं हो सकती क्योंकि लोग वहां नहीं रुकेंगे, ये पूरे उत्तर भारत में हो सकती है क्योंकि इसका पूरा प्रभाव उत्तर भारत में होगा। ये लोग आएंगे, प्रोटेस्ट करेंगे और चले जाएंगे। और आखिर में इतना कहूंगा कि kisan andolan कोई होली काउ नहीं है।
कुंभ से बड़ा नहीं है, चुनाव से बड़ा नहीं है, ये क्या बोलते हैं, ये ये हमारे देश की हेल्थ से बड़ा नहीं है। और ये बात किसानों को भी समझनी पड़ेगी। अगर लोगों ने इतनी इज्जत दी है, लोगों ने इतनी टॉलरेंस दिखाई है उस आंदोलन के लिए, लोगों ने उसको इतना सराहा है, तो कुछ दिन आंदोलन को आगे करने से उनकी हार नहीं होगी। और केंद्र सरकार अगर प्यार से बात कर ले और इस आंदोलन को और बंद को रोकने में सफल हो जाए तो उनकी भी बेइज्जती नहीं होगी। तो मोटा मोटा निष्कर्ष है कि कुछ दिन के लिए इस आंदोलन को विराम देना चाहिए देश के लिए, कि बाकी जो लोग हैं, आम जनता है, वो उस कोरोना से और ना प्रभावित हो और इसके कारण जो टैली है, डेथ टैली है, वो बढ़ ना जाए। तो Siyasat Ki Baat में बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए टीवी नाइन डिजिटल।